दोस्तों, आपने तो सनफ्लावर देखा होगा, ऐसे तो सनफ्लावर बहुत सारा वैरायटी में आता है और ये ड्वार्फ वाला वैरायटी है, ड्वार्फ वाला वैरायटी है। ड्वार्फ वाला तो ऐसे बहुत अच्छा लगता है, इसमें बहुत सारा फूल होता है। मेरे पास ही इसका सीड से मैं ग्रो किया था और देखिए ये पचपन दिन में फूल देना स्टार्ट कर लिया है और ये बहुत सुंदर प्लांट हो गया है। ऐसे तो ये ड्वार्फ वाला लगाने में यही होता है, तीन चार फीट का आराम से हो जाता है। आपको पचपन दिन होते होते ये तीन चार फीट का, गर्मी का मौसम चल रहा है तो आप देख सकते हैं गर्मी में इसको में पानी थोड़ा ज़्यादा देना होता है और बहुत दूर में ये फैला रहता है। गमला का बात करें तो चौबीस इंच या पच्चीस इंच का गमला में रखिए और लगा दीजिए और बहुत सुंदर इसका फूल लेते रहिए, बराबर फूल देते रहेगा और यही रहता है इसका खासियत। और ऐसे तो ये लगाना बहुत आसान है, सीड से ग्रो कर लीजिए या आप कोई भी ऑनलाइन शॉप से एक प्लांट ले आइए, प्लांट या सीड सीड मंगवा लीजिए, ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं। अगर सीड ऐसा देखिए छोटा छोटा महीन दाना होता है और वो सीड भी देखने में बहुत छोटा होता है, तो आप देख सकते हैं। और आपका ये लोग कहते हैं हाइब्रिड कंपनी जो निन्यानवे परसेंट ग्रोथ रेट मेरा रहता है। अगर जर्मिनेशन रेट की बात करें तो निन्यानवे तो नहीं रहता है, मेरा तो पच्चीस परसेंट जर्मिनेशन चला था, लेकिन वो भी ठीक है, पच्चीस परसेंट से ही बहुत सारा फूल का प्लांट हो गया था। अभी भी बहुत सारा है और वैसे भी सुंदर लगता है देखने में। और देख सकते हैं ये कितना सुंदर बीज है इसका। और बीज की बात करें तो एक एक सीड आपका अगर जर्मिनेशन हो गया तो बहुत सुंदर प्लांट बन जाएगा। और गमला की बात करें तो आप गमला जो है वो आप थोड़ा बड़ा वाला लीजिए, बाईस इंच से लेके जितना बड़ा लेना चाहते हैं, बारह इंच वाला भी आप ले सकते हैं। ऐसे तो बारह इंच वाला भी एक प्लांट चलाने के लिए बारह इंच बहुत अच्छा रहता है, लेकिन बारह इंच में कम फूल आएगा, बाईस इंच में थोड़ा ज़्यादा आता है। और बीज गिराने से पहले वहाँ अच्छी तरह से निराई गुड़ाई कर दीजिए और वर्मी कंपोस्ट मिला दीजिए और छोड़ दीजिए और वर्मी कंपोस्ट को ऊपर नीचे कर दीजिए और पानी दे के छोड़ दीजिए एक दिन के लिए और उसी में बीज गिराइए। जितना गर्मी हीट वेव चल रहा है उसमें बीज अभी तो लगाना बहुत संभव उतना नहीं है। अगर प्लांट मिल जाए तो प्लांट आपको तीन चार रुपये में एक प्लांट देगा। ऊपर से वर्मी कंपोस्ट का एक लेयर चढ़ा दीजिए। गमला में भी लगाइएगा तो पचहत्तर परसेंट मिट्टी और पच्चीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट का रेशियो रखिए और उसी में बीज गिराइए और उसी में एक प्लांट छोड़ दीजिए उसी गमला में और, और सब निकाल के अलग अलग गमला में। ये देखने में बहुत सुंदर लगता है, लेकिन आपको समय की बात करें दो समय आपको पानी देना होगा। ये ऐसा इसलिए होगा जो दो समय अगर पानी नहीं दीजिएगा तो ये प्लांट सूख जाएगा और जितना फूल और कली इसमें आता है उसके हिसाब से तो पानी आपको इसमें दो तीन लीटर आराम से लग जाता है। वो एक गमला में गमला में ऐसा कीजिए जो नीचे से ड्रॉप होते रहें। अगर नीचे से कोई पात्र है तो वो भी रख सकते हैं। अभी गर्मी भर मानसून जैसे ही आ जाएगा उसके बाद तो प्लांट लगाना बहुत आसान हो जाएगा। ऐसे तो अब मानसून पाँच छः आ जाएगा तो मानसून आने के बाद इसका बीज गिराना बहुत आसान हो जाएगा और प्लांट भी लगाना अक्टूबर नवंबर में भी फूल देते रहता है। सालों भर एक तरह से समझिए देते रहता है, क्योंकि ये ड्वार्फ हाइब्रिड सनफ्लावर है ये, और ये इतना सुंदर होता है और इतना सुंदर इसका पिंच अगर कर दीजिएगा तो बहुत सारा बड़ा प्लांट बन जाता है। और ऐसे तो मेरे पास अभी दो प्लांट ही बचा हुआ है, पाँच सात था हीट वेव के कारण वो सब सूख गया, लेकिन अभी दो प्लांट ही हैं तो वो भी बहुत सुंदर है। और सुंदर की बात करें तो ऐसे तो सुंदर और सब सनफ्लावर बड़ा वाला भी इस बार लगाए हैं और ड्वार्फ वाला भी लगाए हैं। ड्वार्फ वाला इसलिए लगाए हैं जो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फूल दे, और दो प्लांट है तो अपना फूल देते रहेगा, दस बीस फूल हरदम होते रहेगा। और बड़ा वाला इसलिए लगाए हैं जो वो तो एक बार फूल देती है, ब्लूम करती है, उसके बाद वो ख़राब हो जाती है, और छोटा वाला बहुत बार ब्लूम करते रहती है। और सनफ्लावर एक लार्ज वाला आता है वो हाइब्रिड में, वो बहुत अच्छा रहता है, वो भी आप नर्सरी से ले सकते हैं, हाइब्रिड रहता है और वो बहुत बड़ा प्ला, प्लांट बनता है। ऐसे तो आप देख सकते हैं ये छोटा वाला हाइब्रिड का रहता है, ड्वार्फ वेराइटी इसे कहा जाता है, और सभी नर्सरी में आराम से मिल जाता है और सभी जगह ये आराम से वो ग्रो भी कर किया जा सकता है। और बीज से आप भी जगह कलेक्ट करके रख लीजिएगा तो अगले साल भी आप लगा सकते हैं। ऐसा इसलिए होता है जो आप उसे कलेक्ट कर लीजिए और रख रहिए और अगले साल फिर लगा लीजिए। ऐसे ही करके लोग करते हैं, हर एक साल बीज खरीदने नहीं जाते हैं। और देखिए कितना सुंदर फूल है, और फूल आपका पचपन दिन का देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है, और देखने में भी उतना ही सुंदर लग रहा है देखिए। और ये जब ब्लूम आएगा एक बार और तो हम ज़रूर वीडियो बनाएंगे और उस पर दिखाएंगे तो कैसा ये लग रहा है। देखिए प्लांट कितना सुंदर लग रहा है, और नीचे तक ये कनैन दिए हुए, कनैन फूटेगा और इसमें वर्मी कंपोस्ट का बराबर मात्रा देते रहेंगे। मैं ज़मीन पे इसलिए लगाया हूँ तो बहुत दूर में फैले और बहुत दूर में बहुत सारा एरिया छेके, और अब बहुत सारा एरिया छेकेगा तो आराम से फूल देगा और ज़्यादा से ज़्यादा बंच में फूल आएगा जो देखने में बहुत सुंदर लगेगा और इन लास्ट करते रहेगा। बगल में सनफ्लावर बड़ा वाला भी है और ये छोटा वाला है, मिनिएचर जिसे कहा जाता है।